हेलो दोस्तो स्वागत आपका फिर से एको न्यूव वीडियो में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में होल्डर और प्लक से हम बनाने वाले हैं एक सिरिंज दोस्तो सिरिंज क्या होती है वो मैं आपको बता दूँ जैसे कि कोई भी कूलर खराब हो जाता है उसमें करेंट आ ज चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने क्या तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक होल्डर लिया है और एक प्लग लिया है तो दोस्तों यह मैंने लेका आया हूँ मुर्ष मेरे घरपे मेरे पास पुराने नहीं थे तो आप चाहो तो पुराने भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि काम तो करते ही है, और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हो, बहुत ही असान तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिस करूँगा, तो दोस्तों यहाँ पर एक वायर लेना है हमें, तो मैंने यहाँ पर कट कर लिया है पहली से, तो इसको भी बताऊंगा कि मैंने यह कट क्यों करा है, तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं, हम जो है, दो जो वायर हैं, किधर से भी ले सकते हो, कोई भी आप दो वायर ले सकते हो, दो वायर हमें प्लग में लगाने हैं, तो स झाल झाल तो दोस्तो देख सकते हो तो अच्छी तरीके से यह कस गया है तो दोस्तो आपको बैक्ग्राउंड में कुछ आवाज आ रही होगी नुई सारी होगी तो टैंसन मतलों क्योंकि हमारे यहां बच्चे आए वह हैं तो भाई बच्चे तो पते यह कैसे रोते हैं हुआ कि तो अब जो है यहां पर जो दो दोस्तों यहां पर यह दो तर लिए हमने यह हमने लगा दिये प्लक में तो देख सकतो सीदा-सीदा यह वार गया और यहां पर जो है अगर हमें मोड देंगे तो अच्छी फिनिसिंग दिखाई देगी अच्छा लगे गए तो यह मोड के जो हम दोनों तार इसके अंदर लगा देंगे देख सकतो इसके होल्डर का के अंदर निकाल लेंगे देख सकतो मैंने निकाल लिया और यह जो तो तार थे हमें इसमें देख सकतो है यहाँ पर यह हमने लगा दिया और अब इसे हम कस लेते हैं कि दोस्तों हमारा जो है सिरिज जो है हमारी लगबक बनके तैयार हो चुकी है दोस्तों यह दूसरी बनाते हैं जो आपने देखी होगी दुकानों पर इलेक्ट्रोनिक सोप पर वो बोर्ड में ही रहती है तो वो बोर्ड वाली अलग होती है इसी परकार से बनती है लेकिन वो बोर्ड में लगाई जाती है यह जैसे हम इसे छोटी कह सकते हैं जुगाड कह सकते हैं इस आप गर्म अपनी यूज़ कर सकते हो कुछछ बीचीज आप ठेख कर सकते हो इसकी म elaborately से और यह बहूत ही सस्ते में बनकर रेडी हो जाती है यह बहुत कि महकी बनती है बहुत ही सस्ती मेरेडी और यह लगा दिया ऑप देख सकतो दोस्तो अब देख सकतो दोस्तों पेहलेट से कितनी अचिछ फिनीस्ञ देखाएेस में यह फिनीशिंग की वैसे से हमने दूसरा तार टार वह लगाया था और यह यह ची तरीके से देडियो चुका है तो दोस्तों एक वर आप sano समझा दूँ यह और आ कि हैं यहां पर लगाया हैं और यह सीधी डोरी इड को इसे हमें सारी गूसा हीरा फिरम हमने वायर बचे हैं यह हमारी टेस्टिंग के लिए सबने के में एह मेरे स्रींग तो इसे हम चील देते हैं कर देखो सब्सक्राइब करो अपने भाई को सपोर्ट करो जाद से जाद अपने भाई को सपोर्ट करो अच्छे अच्छे टोपिक पर वीडियो लेके आते रहेंगे हम कर देख सकतो हमारी जो सिरिंग वह अच्छी तरीक से बनके रेडी हो चुकी है बस लगब ये सई से कर लेता हूं मैं से दोस्तों इससे क्यों होगा यह महीं के महीं रुकर एका तार नहीं निकलेंगे इसमें देख सकतो हमारी जो सब्सक्राइब है वह अच्छी तरीके से बनके रेडी हो चुकी है और अब मैं इसको आपको टेस्ट करके दिखा देता हूं दोस्तों देख सकतो यहाँ पर मैंने एक बॉर्ड ले दिया है जो कि आपको यह DC में नहीं लगाना है अगर आप DC में लगाते हो तो इससे DC ही ही चेक करना यह रद देओ अट हम बंक लाधे हो एक बलब लेना है जो कि हमीं इस होलडर में लगा देना है तो अच्छी तरीके से आपको समझ आया होगा और अब जो हम चेक करते हैं तो दोस्तो इसका जो पिलक है हमें वो इसमें लगा देना है बोर्ड में यह हमने लगा दिया और जैसे ही हम यह दो जो तार हैं इन्हें आपस में टच करते हैं तो यह LED बलफ चलेगा देखो देख से को अब हमें चेक कैसे करना है वह आपको बता दूँ तो दोस्तो यह जो पिलक आप देख रहे हो यह cooler का पिलक है अगर हम यह जो दो वायर हैं इसके दो वायर पर लगाएंगे अगर बलफ जल जाता है तो समझिये cooler की motor बिलकुल फिट है cooler की motor खराब और नहीं जलता तो समझें खराब है किसी बारी होता है तर भी चूट जाते है लीड में तब हो जाती है तो हमें एक्षी तरीकिती आपनी हलें तो सबसे पहला हम इस एक और Live यह औ turning चलिए cooler सही है आप इससे कोई भी चीज कर सकते हो फैन भी कर सकते हो अब मैं आप गूलर का करेंट चेक करके बताते तो कैसे चेक करना है तो चलिए देख सकते हैं तो दोस्तों देख सकते हो यहां पर cooler रखा हुआ है और मैं आपको दिखा देता हूं यह बलब जल रहा है तो हमें कैसे चेक करना है तो दोस्तों एक वायर हमें cooler के तार पर लगाना है और एक वायर हमें cooler में लगाना है तो देख सकते हो मैं cooler में लगाता हूं तो यहां पर ब यहां हलका सा अर्थ आ रहा है तो दोस्तों ऐसे आप टेस्ट कर सकते हो वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो जल्दी से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब